Khatra dangerous ramgopalvarma की ये एक ऐसी फिल्म जो उसने सिर्फ और सिर्फ मज़े करने के लिए बनाई है। लेस्बियंस की स्टोरी ये दोनों, और, अ, कैसे ये लड़कियाँ किसी चीज़ में फंस, भाई एक सच्चे दिल से बोलता हूँ, ये मूवी कोई स्टोरी के लिए नहीं बन, बनाई है अंकल जी ने। ठरक जो बुढ़ापा है वो इनका बाहर आया है, और जिस तरीके से वो एक वीडियो वायरल हुआ था, उसने वो एक्ट्रेस के पैर को किस क्या किया है प्रमोशनल के लिए, भाई वो पा-, पूरा का पूरा साइको बन चुका है। मतलब मुझे तो समझ में नहीं आता कि कैसा ये आदमी है, और इसका सच्चे दिल से बोलता हूँ ये मूवी सच में, लेकिन जिनको एंजॉय करना है ना, जाइए जाके एंजॉय कीजिए, क्योंकि ये स्टोरी इन्होंने ऐसा दिखाया है कि भाई कुछ पैसा वैसों का झमल, झमेला है, लेकिन वो स्टोरी है ही नहीं स्टोरी के नाम पे मतलब। और हाँ, एक खून वगैरह होता है, अरे क्या मतलब वो सब प्लॉट्स में प्लॉट्स में सब प्लॉट्स और सब प्लॉट्स क्यों थे, क्या था वो? तुम्हें रियलिटी तो यही कि एक लड़की लड़कियों का ही तुमको दिखाना था, और तुमने बहुत बेहतरीन तरीके से दिखाया। मतलब जो फिल्म की लेंथ है उसमें से आप 75 से 77%, इनफैक्ट 80% आप वही दिखाना चाहते हो जो दिखाने वाले थे, तो पूरा का पूरा वही दिखा रहे थे। ये क्या बीच में वो मगजमारी, वो गुंडे दिखाए, वो पुलिस पैसा, क्या क्यों दिखाना क्या था? दिख भाई तुम्हारा इंटेंशन जो था वो समझ में आ गया पब्लिक के। 8 अप्रैल में शायद या कब रिलीज़ होने वाली थी, नौ नौ कितने च-, आठ नौ महीने इसको ये हो गया, कंट्रोवर्सी में फंसी थी ये मूवी, फाइनली इन लोगों ने रिलीज़ की। पर मुझे नहीं लगता इन्होंने कोई सीन्स वीन्स कट किए, और देखना क्यों चाहती है पब्लिक सबको पता है। तो भाई मैं यही कहूँगा कि just enjoy the movie, enjoy करो भाई। <laughs> वो एक्सप्रेशन में समझ जाओ आपकी इस मूवी का क्या आपको रिव्यू चाहिए, इसमें किसी को क्या रिव्यू, और अब पैसा वसूल है भाई। मतलब अगर मैंने जो देखा ये जो मतलब मल्टीप्लेक्सेस तो छोड़ो वहाँ पे नहीं, लेकिन जो सिंगल स्क्रीन थिएटर है कुछ जगह पे तो ऐसे मस्त लगा दिए चार चार शो, पैसा इसमें कुछ ज़्यादा डाला नहीं होगा, लेकिन भाई साठ साठ रुपीज़ के टिकट में दिख, अगर आपको ये दिखने को मिल रहा है तो और क्या चाहिए, खुले आम भाई। <laughs> मतलब नहीं भाई, अब मेरे पास कोई वर्ड्स नहीं इसको एक्सप्लेन करने का, क्योंकि <laughs> मतलब वो उसकी जो मेंटेलिटी है ना, देखो भाई किसी भी आप वो गे लेस्बियन वो उस चीज़ को मैं कुछ नहीं कहने वाला, मतलब वो उनकी चॉइस है, चलो ये पकड़, चलो वो जो है जैसे वो आंटी बोलती है ना पाँच पाँच बॉयफ्रेंड वाली, it's her choice, या फिर जो, जो भी मतलब, आ, तो वैसे टाइप की कि वो उनकी चॉइस है, लेकिन तुम उनको रिस्पेक्ट नहीं कर रहे हो, तुम वो तुम्हें बस वो दिखाना है मज़े, पब्लिक का भाई पैसा वसूल है। लेकिन हाँ मतलब साठ सत्तर रुपीज़ के टिकट में अगर आपको ये में देखो मिलेगा ना, वो ओ टी टी पे भी नहीं मिलेगा आपको। जो ओ टी टी का वेट कर रहे हैं मैं तो बोलूँगा जाओ जाके एंजॉय कर लो भाई। <laughs> तो थिएटर मतलब यार नहीं भाई, अब इससे ज़्यादा मैं कुछ कहने नहीं वाला, जस्ट एंजॉय द मूवी यार। मैं-, और पता नहीं भाई इसके दिमाग में क्या चलता रहता है। और एक कोई मूवी थी ना उसकी, वो लड़की करके आई थी, ये उससे भी ऊपर की है भाई। ज़रूर देखिए। और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए दोस्तों, मैं अभी भी वो याद आ रहा था। That's it, thank you.